अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हमारा जो वीडियो है वो अदनान भाई के बकरों के ऊपर है, जो कि लखनऊ से बिलोंग करते हैं, Nawabo Ki Basti से बिलोंग करते हैं। एंड, uh, Nawabo Ki Basti मैं इसलिए वर्ड यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि उनके बकरे आप देखेंगे तो किसी नवाब से कम नहीं दिखेंगे आपको उनके बकरे। चलिए आइए देखते हैं उनके बकरे, एंजॉय करते हैं video. Something, uh, unique and something different concept है इनका। आप बकरे देखेंगे आगे वीडियो में पूरा तो आपको समझ में आएगा। ये मोस्टली barbari ब्रीड में farming करते हैं और, uh, इनके बकरे जो देख रहे हैं माशाल्लाह स्क्रीन पर, ये सब माशाल्लाह सेल्फ फीडिंग पर तैयार हुए बकरे हैं। Will see is heavy barbari goats, जैसे कि हम देख रहे हैं स्क्रीन पर इतने heavy barbari goats में ये डील करते हैं और इनका farming का तरीका एकदम यूनिक और डिफरेंट है। जैसे कि हमने हमेशा देखा है कि लोगों को बकरे तैयार करते हैं जो sojat ब्रीड तैयार करते हैं, कोई हैदराबादी पालते हैं और कोई तोतापुरी पालते हैं, कोई पंजाबी पालते हैं, कोई कोटा पालते हैं। एंड, uh, बहुत कम हम देखते हैं कोई barbari ब्रीड में इतना इंटरेस्ट से काम करता हो। दोस्तों ये सब सेल्फ फीडिंग गोट्स है, इनको कोई फोर्स फीडिंग नहीं किया जाता है। आप वीडियो में भी देखते होंगे कि बकरे खुद से खा रहे हैं, खुद से उनको फीडिंग डाला जा रहा है और वो खुद से खा रहे हैं। फीडिंग में इनका ज़्यादातर मोस्टली चना, मक्का, जौ, ये तीन चीज़ का मिक्सचर रहता है और ऊपर से मिनरल्स, विटामिन्स की जो मिक्स आता है वो भी इनको फीडिंग में दिया जाता है। और माशाल्लाह हम देख रहे हैं कैसा खिदमत किया जा रहा है बकरों की, पाला जा रहा है, दिन भर कपड़ा मारा जा रहा है बकरों पे और उनको पाल के ऐसा तैयार किया जा रहा है। माशाल्लाह हमने एक दो बकरे तैयार करते हुए तो अक्सर देखे हैं, पर फर्स्ट टाइम साठ बकरे कोई इस तरीके से तैयार कर रहा है और सेल के लिए वो तैयार कर रहा है, ये फर्स्ट टाइम मैं देख रहा हूँ हिस्ट्री में। एंड उनकी मेहनत जो है वो दिख रही है स्क्रीन पर हम लोगों को। दोस्तों इनके पास कोई रेग-, रेगुलर बाड़ा नहीं है, कोई फीडिंग ट्रे नहीं है। जैसा रेगुलर फार्म में कोई सेटअप होता है, साफ़ सफाई का सिस्टम होता है, फीडिंग का सिस्टम होता है, वैसा यहाँ पर कुछ भी नहीं है। बस कुछ लोग हैं और लगे हुए हैं बकरों के पीछे, उनको खाना खिलाते हैं, गमेले में खाना खिलाते हैं और अगर कुछ गंदगी निकलती है बकरों की तो उसी वक्त वो साफ़ हो जाती है। दोस्तों इनकी farming का तरीका बहुत डिफरेंट है, बहुत यूनिक है। मैंने अक्सर लोगों को डिफरेंट ब्रीड्स पे काम करते देखा है, कोटा, सुजो, sojat, सिरोही, हैदराबादी, अजमेरा, गुजरी, बट बहुत कम barbari ब्रीड में किसी को काम करते हुए देखा है। अदनान भाई उनमें से एक है।
काफ़ी टाइम से मैं अदनान भाई को पर्सनली जानता हूँ, उनसे मैसेज पे बात होती है, उनसे फ़ोन पे बात होती है। एंड फ़र्स्ट टाइम मैं उनकी वीडियो आपके लिए शेयर कर रहा हूँ दोस्तों। सो, देखिए इनके पास ना कोई बाड़ा है ना कोई फूड ट्रे है ना कोई फार्म का सेटअप है। बस कुछ लोग लगे हुए हैं मेहनत कर रहे हैं बकरों के ऊपर बकरों को तैयार कर रहे हैं। बस घमेले में इनको चारा डाल दिया जाता है बकरे खुद से चारा खाते हैं मुंह से खाना खाते हैं और कोई फोर्स फीडिंग नहीं हो रही है आप वीडियो में देख सकते हैं बकरों को। एंड माशाल्लाह टोटल सिक्सटी सिक्सटी पीसेस सिक्सटी नग इनके पास barbari के हैं जो फॉर सेल के लिए हैं। एंड माशाल्लाह सब एक से बढ़कर एक है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, इस माशाल्लाह एक छोटा टुनटुन हाथी दिखेगा आपको ये। दोस्तों दूसरी बात मैंने ये नोटिस किया है इनके फार्म पर कि गंदगी ज़रा भी नहीं दिखेगी आपको बकरों पर या बकरों के आसपास। अगर गंदगी होती है, गंदगी निकलती है तो उसी वक्त उसी को साफ़ कर लिया जाता है। यहाँ पे इतने लोग लगे हुए हैं बकरों की मेहनत के पीछे, आप देखेंगे और उनकी मेहनत रंग लाई है। मैं तो ये बोलूँगा ये माशाल्लाह बकरे इतने खूबसूरत है इनके पास। और टोटल साठ नग है जो फॉर सेल के लिए है। सो, जिस भाई को भी इंटरेस्ट हो barbari ब्रीड में, हैवी barbari टुनटुन बकरों के जो शौक़ रखते हैं वो कांटेक्ट कीजिए अदनान भाई को और नंबर घुमाइए उनका। स्क्रीन पर मैं उनका नंबर शेयर कर दूंगा और वीडियो के एंड में भी उनका नंबर डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा। एंड तो आप उनका वीडियो पूरा अच्छी तरीके से इंजॉय कीजिए एंड जो भी बकरा आपको पसंद आए उसका स्क्रीनशॉट लीजिए और उनको मैसेज कीजिए, उनसे बात कीजिए। एंड अगर लखनऊ के आसपास आप रहते हो तो इजीली ट्रांसपोर्टेशन भी आपको मिल जाएगा या आप खुद विज़िट करके उनसे बातचीत करके बकरा पसंद करके ले सकते हैं। एंड जो आउटसाइड लखनऊ में है तो उनका तो कुछ इस बार लॉकडाउन की वजह से ट्रांसपोर्टेशन का दिक्कत तो ज़रूर आएगी, बट इस साल नहीं तो अगले साल आप अदनान भाई से कांटेक्ट ज़रूर कर सकते हैं। या फिर आपको अपना बकरा अगर इनके पास रखवाना है या शुरू से आप लेके परचेस करके ईद तक के लिए, नेक्स्ट ईद के लिए रखते हैं तो भी रखवा सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल है अदनान भाई के पास। एंड आप बात करिए अदनान भाई से। एंड आगे इनके और भी बकरे हैं वो भी देखिए। अब बात आती है कि प्राइस रेंज की। सो प्राइस रेंज अदनान भाई के पास ऐसा है कि स्टार्टिंग कुछ बीस हज़ार से उनके पास से स्टार्टिंग है हैवी बकरों से, और जो प्राइस जाता है फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड तक के प्राइस रेंज है। जैसा भी बकरा है वेट पर है और एज पर है उसके ऊपर इनका क्लासीफाइड है बाकी प्राइसेस का। सो आप इनसे कांटेक्ट करेंगे तो ही आपको इनकी प्राइसिंग समझ में आएगी। मैंने जस्ट एक रेंज मैंने आपको बता दिया है बकरों की, तो कांटेक्ट करेंगे तो उनका वो आपको वीडियो भी दे पाएंगे नए नए बकरों की और प्राइस रेंज भी एग्जैक्टली बता पाएंगे। सो प्राइस के लिए तो आपको अदनान भाई को ही कांटेक्ट करना पड़ेगा।
सो, दोस्तों अगर आपकी भी स्टोरी कुछ ऐसी ही यूनिक है, डिफरेंट है तो हमें बताएं, हम आपकी स्टोरी शेयर करेंगे, लोगों के साथ में आपका एक्सपीरियंस शेयर करेंगे एंड आपके जो व्यूज़ है वो लोगों तक के पहुंचाएंगे। एंड दोस्तों अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और बेल आइकॉन ज़रूर दबाइएगा। उसका काफ़ी इम्पोर्टेंस है आज यूट्यूब फील्ड में, हमने नोटिस किया है। सो बेल आइकॉन ज़रूर दबाइए। और कुछ भी चेंजेस अगर आपको हमारी वीडियोस में देखना है या फिर कुछ अलग देखना चाहते हो तो हमारे साथ शेयर कीजिए कमेंट में। और आज के लिए बस इतना ही, अल्लाह हाफिज़।